नमस्कार बच्चों, मैं murarilalkaushik आपका फोगाट गुरुजी के चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ये हमारा Sanskrit Mock Test series का भाग होगा। इसमें हम लगभग पचास प्रश्न को शामिल करेंगे जो कि आपके लिए ugc NET और सभी कंपटीशन एग्ज़ाम हैं उनके लिए बहुत उपयोगी होने वाले हैं। और इसके जो भी आपका सभी बच्चे जो जुड़े हैं वो कंप्लीट देखें। सबसे पहले मैं आपको आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक बार अपने जो भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स है उसमें उसको ज़रूर शेयर कर देंगे, क्योंकि जितने बच्चे ज़्यादा जुड़ेंगे उतना हम भी Video अच्छा आपके लिए तैयार करेंगे। क्योंकि हमें लगता है कि बच्चे उसको देख रहे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों हम लोग शेयर करने से या उसको Like कमेंट करने से हिचकिचाते हैं। मैं हर Video में आपको कहता हूँ कि जितना आप लोग अपना सपोर्ट करोगे उतना हम लोग आपको अच्छा तैयारी करवा पाएंगे। तो इसलिए सभी बच्चे अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में सर्च इसको शेयर कर दीजिए, जिससे कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसको देख सकें, जिससे हमें भी एक अच्छा फीडबैक मिले कि हम मटेरियल तैयार करें तो बच्चे उसको देख भी रहे हैं। कि अगर कम से कम बच्चे देखते तो हमें भी ऐसा लगता है कि बच्चे तैयारी करने में इंटरेस्टेड नहीं है या वो आपस में नहीं जुड़ना चाहते हैं, तो इसलिए कहीं ना कहीं एक सीरीज़ हमसे छूट जाती है। अगर आप हम हमारे साथ में ugc NET या कंपटीशन संस्कृत एग्ज़ाम की तैयारी कंटिन्यू करना चाहते हो तो आप हमसे इस Video को शेयर कीजिए मैक्सिमम। आपके चाहे आपकी फेसबुक है, चाहे आपकी व्हाट्सएप है, चाहे आपका टेलीग्राम है, हर जगह आप इसको शेयर कर दीजिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसमें आ सकें। तो हमारा पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, प्रथम है पुरोहित इति कस्य विशेषणम। प्रथम पुरोहित जो है ये किसका विशेषण है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार नेट में पूछा गया है। हमारे जो भी dsssb exam होता है या स्टेट एग्जाम होते हैं बहुत बार पूछा जाता है। प्रथम पुरोहित इति कस्य विशेषणम, इंद्रस्य, अग्नेः, रुद्रस्य या वरुणस्य। तो प्रथम पुरोहित किसको कहा जाता है, किसका विशेषण है? इंद्र, अग्नि, रुद्र, वरुण। तो ये किसका है? अग्नि है। तो हमारा पहला जो बी ऑप्शन है वो सही है कि जो प्रथम पुरोहित है ये किसका विशेषण है? ये अग्नि का विशेषण है। तो अगला प्रश्न है, ऋग्वेद से नवम मंडलम की किम देवता संबंध। जो ऋग्वेद का नौवां मंडल है वो किस देवता संबंधित है? अग्नि, विष्णु, सोम और सविता। और मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जो आपको लाइव टेस्ट सीरीज हमारी बनाई गई है उसमें हमने हर एक एक्स्ट्रा फैक्ट को कवर किया है मैक्सिमम। उसमें आपको पूरा निचोड़ है तीस से पैंतीस मिनट की Video में, उसमें आप सभी देख लें। जैसे हमने यहाँ पर ये देख लीजिए, एक प्रश्न आपसे घुमाकर पूछा गया है कि अगर हमने कहीं पर भी जिक्र आया है वहाँ पर, जैसे सोम का, तो हमने वहाँ पर बताया कि ऋग्वेद का नौवां मंडल जो है वो सोम से संबंधित है, तो इसलिए आपको साथ में प्रश्न लिंक हो जाता है हमारा। तो यहाँ हमारा आंसर होता है उसको आपको कि सोम है, कि ऋग्वेद का जो नौवां मंडल है वो किस देवता से संबंधित है, वो सोम देवता से संबंधित है। यहाँ पर सी ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा, सोम। अगला प्रश्न है, अद्यतन वर्गे हो युगम पर्याय समीचीनम किम विचिनुत। हमने उचित मिलान करना है। ऋग्वेद है, सामवेद है, कृष्ण यजुर्वेद है, अथर्ववेद है, कौथुम शाखा, सोनक शाखा, बास्कल शाखा या कपिस्थल शाखा। तो हमने इसका उचित मिलान करना है। तो सबसे पहले अगर आपको एक भी याद है कोई भी, आप उसका मिलान कर सकते हैं, जिससे कि हमें एक आसानी होती है। कई बार जब जैसे मिलान का प्रश्न अगर हमें सभी नहीं आ रहे तो हम उसमें जो जो हमें याद आ, आता जाता है हम उससे उसको मिलान कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हम पहले से उसमें ही कंफ्यूज हो रहे हैं, क्योंकि कई बार जैसे जो भी ऑप्शन ट्रिक वहाँ हमारे लिए लागू हो जाता है कि जहाँ पर जो भी हमें वो ऑप्शन बैठता हुआ लगता है उसी को हम नीचे हम टिक मार्क कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन ये दिए गए हैं, लेकिन इतना नीचे हमें ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं। सबसे पहले हम इसको मिलान कर लेते हैं एक बार। जैसे ऋग्वेद है, ऋग्वेद जो है उसकी कौन सी है, वास्कल शाखा। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, एक से किससे मिलान होगा, आर। तो यहाँ पर देखिए ए का आर किससे है, सिर्फ एक है। यहाँ पर देखिए आपको कितनी आपका मतलब अगर आप हम ऐसा है तो दस सेकंड के अंदर अपना प्रश्न कर सकते हैं। देखो यहाँ पर कोई कन्फ्यूजन है ही नहीं है। तो सबसे पहला ही हमारा उससे ठीक हो गया, ए से आर हमारा ऋग्वेद जो है वो यहाँ पर बास्कल शाखा होगा आर। उसके बाद जो सामवेद है उससे होगा कोथुम शाखा, और कृष्ण यजुर्वेद जो है इससे होगा कपिस्थल शाखा, और अथर्ववेद से सोनक शाखा। अब आप उसको देख लीजिए एक बार, स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं अगर डाउट है कहीं पर तो आप। उसके बाद अगर सबसे पहले मैंने बताया दिया आंसर आपको, सबसे पहले ही ट्रिक से हमें ज़्यादा, क्योंकि पेपर में हमारे लिए जो टाइम सबसे कीमती होता है हमें उसी को यूज़ करना होता है प्रॉपरली। तो हमें सबसे पहला देखा हमने, उसी टाइम हम समझ गए कि हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही है। तो इस तरह से हम इसको मिलान करके मैंने आपको बता भी दिया है। अगला प्रश्न है हमारा, सालावृकाणाम हृदयानि एतः इति मंत्रांश है कस्मिन् सूक्ते वर्तते। जो ये मंत्रांश है वो किस सूक्त में है, यम यमी, शर्मापणि, पुरुरवा उर्वशी या पूखन। तो यहाँ पर किसमें है सालावृकाणाम हृदयानि एतः, ये है पुरुरवा उर्वशी जो है उसके अंदर। पुरुरवा उर्वशी संवाद भी है, आपको पता है। तो वो हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही है। सालावृकाणाम हृदयानि एतः इति मंत्रांश है कस्मिन् सूक्ते वर्तते, पुरुरवा उर्वशी सूक्ते। तो सी ऑप्शन जो है वो हमारा सही है। अगला प्रश्न है, अधतन वर्गयो युग्म पर्यायेषु समीचीनं विचिनोत। हमें इसमें से सही मिलान करना है। बद्धा उपसर्गः, इंद्रिय नित्यवचनम, अनर्थकाः मंत्रा, षड्भाव विकाराः, उदुम्बरायण है, वारसायणी, कोत्सा या शाकटायन है। तो यहाँ हमें देखना है, हमें इसका उचित मिलान करना है। ऑप्शन आप नीचे देख लीजिए एक बार कि ये हमारे ऑप्शन हैं। तो सबसे पहले हम सबसे पहले से शुरू करते हैं। यहाँ पर क्या होगा, बद्धा उपसर्गः, तो ये किससे होगा हमारा, किससे संबंधित है, शाकटायन है। तो यहाँ पर हमारा ए से एस होगा। अब ऑप्शन देख लीजिए आप एक बार, A P A S, A S, A Q A S. यहाँ पर हमारा डाउट देखो हम पहले उसमें क्लियर नहीं हुआ क्योंकि हमें दो में हमारा ए एस आ रहा है, इसलिए हम उसको सेकंड को करके देखेंगे। बद्धा उपसर्गा, उसके बाद क्या है, निंद्र निद्रे इंद्रिय नित्यम वचनम। तो इसका किससे मिलान होगा हमारा, इंद्रिय नित्यम वचनम। <clears throat> किससे मिलान होगा हमारा, देखिए आप ध्यान से, ये किससे होगा, औदुम्बरायण है से। अब हमारा ए क्या था, वो एस था, और बी क्या है हमारा, पी है। अब भी आप देख सकते हैं, लेकिन अभी भी हमारा देखो अब हो गया हमारा ए एस यहाँ था, लेकिन यहाँ सेकंड में बी पी नहीं है, यहाँ पर सेकंड में बी पी है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन जो डी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। फिर भी आप उचित मिलान कर लीजिए, ए एस बी पी, ठीक है, यहाँ पर ये हमारा ए एस बी पी, और यहाँ पर अनर्थ का मंत्र, तो क्या होगा यहाँ पर, कौत्सः षड्भाविकारः वारसायणी। तो हमारा क्या होगा, A S B P C R और डी क्यू, ठीक है। इस तरह से आप ये हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, A S B P C R और डी क्यू। आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं एक बार स्क्रीनशॉट लेकर, A S B P C R और डी क्यू, इस तरह से। तो हम जैसे जैसे हमारा ऑप्शन हमें सही मिलता जाएगा, पहले में हमें नहीं मिला तो हमने दूसरा ऑप्शन ट्राई किया, दूसरे में हमारा उसी समय सही मिल गया। हमें चार के चार का जानने की जरूरत नहीं, कई बार हमें चार आते भी नहीं होते हैं, तो ये ट्रिक हमारा उसी समय काम कर जाता है, जिससे हमारा प्रश्न कभी गलत नहीं होता, इसलिए हमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही है, डी। विंटरनिज महोदय ने स्वीकृत है ऋग्वेदीय कालखंड है। जो विंटरनिज महोदय ने ऋग्वेद का कालखंड स्वीकृत किया है वो कौन सा है, छः हज़ार ईस्वी पूर्व, दो हज़ार ईस्वी पूर्व, चार हज़ार ईस्वी पूर्व या चौदह सौ ईस्वी पूर्व। तो उनके द्वारा मान्य काल कौन सा है, दो हज़ार ईस्वी पूर्व। तो बी ऑप्शन जो है हमारा सही है। विंटरनिज महोदय के द्वारा स्वीकृत जो ऋग्वेदीय कालखंड है वो है दो हज़ार ईस्वी पूर्व। तो बी हमारा सही है। अगला प्रश्न है, विश्वामित्र नदी सूक्तम ऋग्वेदस्य कस्मिन् मंडलो अंतर मंडले अंतर्भवति। जो विश्वामित्र नदी सूक्त है वो ऋग्वेद के किस मंडल में है, नवम, दसम, तृतीय या प्रथम मंडल? विश्वामित्र नदी सूक्त। तो विश्वामित्र नदी सूक्त जो है वो तीसरे मंडल के अंदर है। तो यहाँ हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही होगा, तृतीय मंडले। विश्वामित्र नदी सूक्तम ऋग्वेद से कस्मिन् मंडल अंतर्भवति, दसम मंडले। यहाँ पर सॉरी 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 दसम नहीं, तृतीय मंडले। यहाँ पर हमारा इसको करेक्ट कर लीजिए आप, तृतीय मंडले। तो सी ऑप्शन जो है वो सही है हमारा। विश्वामित्र नदी सूक्तम ऋग्वेद से कस्मिन् मंडलोंतर्भवति, तृतीय मंडले। तो सी करेक्ट कर लीजिए आप इसको। अगला प्रश्न है हमारा, ब्रह्मांड ब्राह्मण ग्रंथेषु नूतनतम ग्रंथ है। ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे नूतन ग्रंथ कौन सा है? गोपथ ब्राह्मणम, सतपथ ब्राह्मणम, वंश ब्राह्मणम या तांड्य ब्राह्मणम। तो गो सबसे जो नूतन ग्रंथ है वो कौन सा है हमारा? गोपथ ब्राह्मण। तो ए ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा, ए गोपथ ब्राह्मण। अगला प्रश्न है, सोनक शाखा अनुसारेण अथर्ववेदस्य प्रथम मंत्र प्रतीकम किम? कि सोनक शाखा के अनुसार अर्थवेद के अथर्ववेद के प्रथम मंत्र का प्रतीक क्या है? ईखेत्वे, अग्नि मिले, समनो देवी या ये त्रिकप्ताह। तो इनमें से कौन सा है यहाँ पर हमारा?
डी ऑप्शन है हमारा सही, ये त्रिखप्ता, क्योंकि ये सब तो हमें पता ऋग्वेद से, लेकिन अथर्ववेद सोनो शाखा अनुसार अथर्ववेद से प्रथम मंत्र प्रतीक क्या है? डी हमारा ये त्रिखप्ता, ये सही हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, ये हमारा अधस्तन वाक्य नाम सत्य असत्य पर्यायेषु समीचीनं विचिनोतु। हमें सत्य या असत्य हमें इसमें बताना है, तो हमें देख लेना सबसे पहले। प्रश्न नंबर दस है हमारा कि हमें इनमें से कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है उसको देखकर बताना। ये हमारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आप देखिए कृष्ण यजुर्वेद संहिता एवं वाजसनेयी संहिता इति उच्यते। कृष्ण यजुर्वेद संहिता को वाजसनेयी संहिता कहते हैं, ये सही नहीं है, क्योंकि जो कृष्ण यजुर्वेदीय संहिता है, सॉरी वाजसनेयी संहिता है, वो किससे संबंधित है? शुक्ल यजुर्वेद से। तो ये हमारा जो ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा, असत्य है ये। कुंडिन है तैत्तिरीय संहिता वृत्तिकार है, कुंडिन जो तैत्तिरीय संहिता का वृत्तिकार है, बिल्कुल सही ऑप्शन है ये हमारा, सत्य है। वेंकट माधव है ऋग्वेद भाष्यकार है, जो वेंकट माधव ऋग्वेद के भाष्यकार हैं, ये भी सही है हमारा। कठ संहिताया पद पाठकार है आत्रेय है, कठ संहिता के पद पाठकार आत्रेय हैं, ये ऑप्शन हमारा सही नहीं है। तो इस तरह से हमारा जो ये देख लीजिए आप, पहला असत्य है, फिर सत्य है, फिर सत्य और फिर असत्य, जो ऑप्शन हमारा सही है उसको मिलान कर लीजिए कि पहला असत्य फिर दो सत्य है, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं नीचे, क्योंकि साथ साथ में एकदम से हम दिखा नहीं पाते। तो यहाँ पर हमारा कौन सा हुआ, पहला असत्य हमारा ये ठीक है, लेकिन उसके बाद दो सत्य हैं हमारे और फिर असत्य है, तो हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही होगा, सी, असत्य, सत्य, सत्य और असत्य। एक बार फिर देख लीजिए, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेकर रखना है रख लीजिए आप कि इनमें से हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका सी। अगला प्रश्न है, जलाक भेगजम इति शब्द है किम देवता संबंधी। जो जलाक भेगजम ये शब्द है वो किस देवता से संबंधित है? इंद्र, रुद्र, मरुत या अग्नि। तो जलाक भेगजम जो शब्द है वो रुद्र से संबंधित है, तो यहाँ हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही होगा, रुद्र है, बी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, उरुगाया इति कस्य विशेषणम। उरुगाया है जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये बहुत बार पूछा गया है, साथ में बता चुके हैं इसको। तो उरुगाया किसका सविता है, पुरुषस्य, रुद्रस्य या विष्णु। तो उरुगाया जो वो किसका विशेषण है, विष्णु का। तो यहाँ हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही होगा, विष्णु। उरुगाया विष्णु का विशेषण है। अगला प्रश्न है, जलोदर है कस्य सापाद भवति। जलोदर है कस्य सापाद भवति किसके हिसाब से होता है, इंद्रस्य, पूषण है, वरुणस्य या मरुताम। तो जलोदर जो है वो किससे होता है, वरुणस्य। तो यहाँ हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, किसके हिसाब से होता है, वरुणस्य। अगला प्रश्न है, वेदांत सारस्य कर्ता का है। वेदांत सार के कर्ता कौन है, सदानंदयति ही, विद्यारण्य है, धर्मराज धुरेंद्र है या वल्लभ है। तो वेदांत सार हमें पता है किसकी रचना है, सदानंद जी की। तो सदानंद, यहाँ पर ये हमारा ए ऑप्शन जो है, यहाँ पर कंफ्यूजन है, सदानंद यति ही लिखा हुआ है, लेकिन ये सदानंद ही है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, सदानंद। वेदांत सार किसकी रचना है, सदानंद जी की। अगला प्रश्न सदानंद यति ही, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा।
वेदांत सारे महाभूतानां किम वर्णितम? वेदांत सारे महाभूतानां किम वर्णितम? त्रिवृतकरणम, नवीकरणम, पंचीकरणम या सप्तमीकरणम। तो वेदांत सारे महाभूतानां किम वर्णितम? तो वहाँ पर क्या वर्णित है? पंचीकरण है। वेदांत सार के महाभूतों का पंचीकरण हमारा। तो सी ऑप्शन जो हमारा सही है, पंचीकरण। वेदांत सार के महाभूतों में क्या वर्णित है? पंचीकरण। अगला प्रश्न है, वेदांत सारे जीव ईश्वर कति अवस्था कथित। वेदांत सार में जीव और ईश्वर की कितनी अवस्थाएं कही गई हैं? तीसरा है, पंच, षट या चतस्र है। तो कितनी अवस्थाएं कही गई हैं? चार अवस्थाएं बताई गई हैं वहां पर। तो यहाँ हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही होगा, चतस्र है, डी ऑप्शन। वेदांत सारे जीव ईश्वर कति अवस्था कथित था? चार, चार अवस्थाएं। तत्त्वम असि इत्यनेन किम वर्ण्यते? अनुभव वाक्यार्थ है, अनुवाद वाक्यार्थ है, उपदेश वाक्यार्थ है या विधि वाक्यार्थ है। तो तत्त्वमसि इससे क्या वर्णित होता है? तो इससे हमारा ये क्या है? उपदेश वाक्यार्थ है। तो सी ऑप्शन जो हमारा सही होगा, उपदेश वाक्यार्थ। अगला प्रश्न है, पंच तन मात्रा कस्मात् समुत्पन्नः? महत अहंकारात प्रकृते या पुरुषात्। जो पंच तन मात्रा वो किससे उत्पन्न है? महत अहंकारात प्रकृते या पुरुषात्। तो किससे है? अहंकारात। तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही होगा, अहंकारात। अगला प्रश्न है, सतवाक सत्कार्यवाद सिद्ध्यर्थम इति कति हेतवः उक्ताः। जो सत्कार्यवाद सिद्ध्यर्थ है उसके द्वारा कितने हेतु कहे गए हैं? त्रय, चत्वारः, षट या पंच। तो कितने हेतु बताए गए हैं वहां पर? पांच। तो डी ऑप्शन जो हमारा सही होगा, पंच। सत्कार्यवाद सिद्ध्यर्थम कति हेतवः उक्ताः? पंच। कीदृशम रजः? उपष्टम्भकम, अज्ञातम, प्रकाशम या लघुः। कीदृशम रजः? उपष्टम्भकम। तो हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। कीदृशम रजः है? उपष्टम्भकम। तो हमारा ए ऑप्शन है वो सही है। अगला प्रश्न है, यहाँ पर भी हमें अधस्तनेषु युगम पर्यायेषु समीचीनं विचुनो, समीचीन चुनना है, मिलान करना है। द्रव्याणि अभाव है, सन्निकर्ष है, कर्माणि षड्विध है, पंच चतुर्विध है, नव है। अगर यहाँ पर बहुत आसान है ये तो, कि हमें अगर कुछ भी पता है, एक भी ऑप्शन हमें, तो अपने आप ही हमें पता है कि हमें द्रव्य किससे मिलान करना है हमारा, अभाव, सन्निकर्ष और कर्म। तो यहाँ पर हमारा देख लीजिए, आप एक एक करके मिलाते रहिए इसको। तो द्रव्य कितने हैं? तो यहाँ पर किससे होगा हमारा मिलान? नौ। द्रव्य कितने हैं? नौ। अभाव है, अभाव है चतुर्विध है, तो ये क्या होगा हमारा? बी से आर. सन्निकर्ष है, सन्निकर्ष से क्या होगा हमारा? तो वो होगा हमारा षड्विध है। तो यहाँ पर पी ऑप्शन हो जाएगा। और कर्माणि पंच। तो इस तरह से हमारा क्या ऑप्शन होगा? ए S, B, R, C, P और डी, क्यू। तो यहाँ पर देख लीजिए आप, ए एस किसमें है सबसे आरंभ में, एक ही ऑप्शन है, तो यहाँ हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो अगर हम ट्रिक में नीचे देखते भी तो हमारा दस सेकंड में ही प्रश्न का उत्तर हमें मिल जाता है, क्योंकि ए एस जो है वो सिर्फ एक में ही मिल रहा है। तो सबसे पहले हम यही देख लेना चाहिए, हमें सभी को मिलाने के बजाय सबसे पहले हमें सिर्फ हमें करेक्ट आंसर देखना है और उसको वहाँ पर मिलान कर देना है। अगर हम श्योर हैं तब, अगर डाउटफुल है फिर नहीं ये ट्रिक लागू होता कि हमें पहले पर भी डाउट है और हम तब भी उसको देखकर टिक मार्क कर दें, ऐसा नहीं मैं कहूँगा आपको। अगर आप श्योर हैं, हंड्रेड परसेंट हैं आप उसके ऊपर, तब आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये देख लीजिए आप मिला, एक बार अगर स्क्रीनशॉट लेना या इसकी PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ आप इसको देख सकते हैं अच्छे से। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से भी हम सत्य असत्य पर्यायेषु समीचीनम विचिनोत, हमें सत्य और असत्य के लिए सही बताना है इनमें से। सर्वसंभव अभावात, त्रैगुण्य विपर्ययात, भोक्तृभावात या सक्तस्य शक्य कारणात्। तो इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है? तो पुरुषो अस्ति यहाँ पर सर्वसंभव भावात, त्रैगुण्य विपर्यात, भोक्तृभावात या सक्तस्य कारणात्। तो क्या होता है पुरुष, क्या होता है? भोक्तृभावात होता है। तो यहाँ पर हमारा जो सी है, सॉरी, यहाँ पर हमारा जो सी है वह सत्य होगा, बाकी सब जो हैं वो असत्य हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन देख लीजिए कौन सा होगा, पहले दो असत्य फिर सत्य फिर इस तरह से, पहले दो असत्य यहाँ पर देखिए इसमें है, लेकिन इसमें जो तीसरा है वो भी असत्य है, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये ऑप्शन सही हो जाएगा बी, असत्य असत्य सत्यम और असत्यम, ठीक है। पुरुषो अस्ति भोक्तृभावात, तो सी जो है हमारा सत्य है, बाकी सब असत्य हैं। अगला प्रश्न है तंतु संयोग है पटस्य किम कारणम। बहुत आसान प्रश्न है, समवायी कारण, असमवायी कारण, उपादान कारण या निमित्त कारण। तो इसमें हमें सोचने की जरूरत नहीं है। तंतु संयोग क्या है? असमवायी कारण। हमें पता है कारण तीन होते हैं, तो जो तंतु संयोग है वो पट का असमवायी कारण है। समवाय, असमवाय और निमित्त भेदादि इस तरह से होते हैं हमारे। तो वहाँ पर तंतु संयोग क्या होगा पट का? असमवायी कारण। तो बी है जो वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कस्य कृते तर्क भाषा विरचिता। तो कस्य कृते तर्क भाषा विरचिता पंडितस्य, मेधाविनः, विपश्चितः या बालस्य। किसके लिए तर्क भाषा की रचना की गई है? तो किसके लिए की गई है? बालस्य, बालक के लिए। तो डी ऑप्शन जो हमारा सही होगा, कस्य कृते तर्क भाषा विरचिता बालस्य। अगला प्रश्न है अनुमानम नाम लिंग परामर्श है, षड्विधि सन्निकर्ष है, आप्तवाक्यम या संज्ञा संज्ञी संबंध। अनुमान क्या है? लिंग परामर्श, षड्विध सन्निकर्ष या आप्तवाक्यम या संज्ञा संज्ञी संबंध है। तो अनुमानम किम लिंग परामर्श है। तो ए ऑप्शन जो हमारा सही होगा, अनुमानम किम लिंग परामर्श है।
शब्दों नित्य कृतकत्वात् उदाहरण इदम कस्य हेत्वाभास्य। जो ये उदाहरण है वो किस हेत्वाभास का है? असिद्ध हेत्वाभास, सत्प्रतिपक्षस्य, अनाकांतिकस्य या बाधितस्य। तो ये जो उदाहरण है वो किस हेत्वाभास का है? असिद्ध, सत्प्रतिपक्ष, अनेकांतिक या बाधितस्य। तो ये किसका है? सत्प्रतिपक्षस्य। तो यहाँ हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, सत्प्रतिपक्ष है, प्रसक् सत्प्रतिपक्षस्य, क्षमा करें। सन्निधेः लक्षणम किम? सन्निधि का लक्षण क्या है? पदानाम विलंबेन उच्चारणम, पदानाम अविलंबेन उच्चारणम या पदानाम अनुच्चारणम या पदानाम वारं वारं उच्चारणम। सन्निधेः लक्षणम, सन्निधि का लक्षण क्या होता है? तो होता है पदानाम अविलंबेन उच्चारण, यानी कि बिना विलंब के पदों का उच्चारण करना वो क्या होता है? सन्निधि। तो यहाँ हमारा कौन, कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा, पदानाम अविलंबेन उच्चारणम सन्निधि। ठीक है, कि पदों का बिना विलंब के उच्चारण की जो हमें आकांक्षा सन्निधि इस तरह से तो है, वहाँ हमारा क्या होता है कि वहाँ पर हमारा जो है सन्निधि होगा बिना विलंब के पदों का उच्चारण, तो ये सन्निधि का लक्षण होगा। अगला प्रश्न है अधस्तन वर्गयो युगम पर्यायेषु समीचीनं विचिनोत, कि हमें इनमें से मिलान करना है। देखो इसमें एक प्रश्न में हमारे चार चार प्रश्न कवर हो जाते हैं, इसलिए ऐसे प्रश्न ज़्यादा इंक्लूड किए गए हैं। तो इसमें क्या होगा, कारकाणी विभक्ति है, मुनि है या लकारः। तो हमें ये तो आसान है, ये भी पूरा व्याकरणिक दृष्टि से हमारा। तो कारक कितने होते हैं हमारे, विभक्ति कितनी होती है, मुनि मुनि है और लकारः। तो एक बार ऑप्शन देख लीजिए आप अगर साथ साथ ही, जिससे आपको आसानी रहे करने में। तो सबसे पहले क्या हुआ, कारकाणी, तो जल्दी जल्दी कर लीजिए वैसे इतना, कारकाणी षट, सप्त पे नहीं करें कोई भी। कई बार क्या होता है संस्कृत में हमें कारक कितने हैं हमारे, छः हैं। अगर जो कोई संस्कृत संबंधित या कुछ हिंदी संबंधित सोच देख रहा है तो वो परिभाषा है कि यहाँ पर जो संस्कृत में हम पढ़ेंगे तो कारक क्या है, छः हैं और विभक्ति सात हैं हमारी। देखो कारक छः होते हैं लेकिन विभक्तियाँ हमारी सात होती हैं। और मुनिय है त्रय है, तो मुनि कितने त्रय है। और लकार कितने होते हैं हमारे, दस लकार होते हैं। ठीक है, तो कारकाणी षट, विभक्ति है सप्त, मुनि है त्रय है और लकारः दस। तो इस तरह से हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा यहाँ पर, B A S B R C Q और डी पी। तो इस तरह से हमारा बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है पूर्व काय है इत्यस्मिन् क्या समास है, कि यहाँ पर कौन सा समास, तृतीय तत्पुरुष, षष्ठी तत्पुरुष, पंचमी तत्पुरुष, तत्पुरुष या बहुव्रीहि। तो यहाँ कौन सा समास है हमारा, कौन सा होगा, षष्ठी तत्पुरुष। तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, पूर्व काया है तो यहाँ पर हमारा षष्ठी तत्पुरुष समास होगा। अगला प्रश्न है सहरि समासो एवं केन सूत्रेण सिद्ध्यति। जो सहरि जो समास है वह किस सूत्र से सिद्ध होता है? अविभावश्च तृतीय सप्तमी और बहुलम, अविभावे चा काले अनधिभिश्च। तो सहरि किससे सिद्ध होगा हमारा, अविभावे चा काले, अविभावे चा काले। तो सी ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा, अविभावे चा काले।
अगला प्रश्न है, अधस्तन वाक्यानाम सत्य असत्य पर्यायेषु समीचीनं विचिनोतु। हमें इसमें से सत्य और असत्य हमें बताना है कि कौन सा सत्य है। गुजराती आधुनिक भारतीय भाषा अस्ति, ओडिया मध्य भारतीय भाषा वर्तते, पाली प्राचीन भारतीय भाषा अस्ति और तमिल आधुनिक भाषा। इनमें से गुजराती आधुनिक भाषा है, ओडिया मध्य भारतीय भाषा है, पाली प्राचीन भारतीय भाषा है और तमिल आधुनिक भारतीय भाषा है। तो इनमें से कौन सा सत्य है और कौन सा असत्य है? तो इनमें से देखें हम, गुजराती आधुनिक भारतीय भाषा ये बिल्कुल सही है, ओडिया मध्य भारतीय भाषा ये असत्य है, पाली जो है प्राचीन भारतीय भाषा अस्ति ये भी असत्य है और तमिल जो है वो आधुनिक भारतीय भाषा वर्तते। ठीक है, तो ये भी गलत है हमारा। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही होगा, बाकी सब असत्य हैं। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन देख लीजिए आप नीचे से कौन सा सही होगा। पहला सत्य देख लीजिए किसमें है, ये है यहाँ पर ये है, लेकिन बाकी सब जो है असत्य हैं। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, डी। अगला प्रश्न है, सकार है कीदृशः है वर्ण है, ईषत् स्पृष्ट है, ईषत् विवृत है, विवृत है या संवृत है। जो सकार है वो कैसा वर्ण है, ईषत् स्पृष्ट है, ईषत् विवृत है, विवृत है या संवृत है। तो सकार जो है वो ईषत् विवृत होता है। तो यहाँ पर हमारा जो बी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, ईषत् विवृत है। इसके लिए हमने एक वीडियो में बता भी रखा आपको पूरा कि हमारे कितने जो हमारे प्रयत्न होते हैं आंत बाह्य और आंतरिक में से हम जैसे वो पाँच हैं और उसमें वो है ग्यारह हैं, तो उनमें से कौन सा क्या है। तो इस तरह से स्वर कितने होते हैं, स्वर में कितने प्रयत्न होते हैं और व्यंजन में कितने प्रयत्न होते हैं वो हम पहले समझा दिए गए हैं आपको। टोटली अगर सोचे नहीं देखें तो पहले वीडियोज़ में वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर सहकार क्या होगा, ईसद विवृत। तो यहाँ हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, ईसद विवृत है। अगला प्रश्न है, ऋकारस्य सवर्ण है क्या, ऋकारस्य सवर्ण है क्या, ऋकार है, र अकार है या अकार है या अरकार है। तो ऋकार का सवर्ण क्या होगा यहाँ पर, तो वो होगा ऋकार है। तो सी ए ऑप्शन जो है वो हमारा सही है, ऋकार है। देखो यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, ऋकार से सवर्ण है क्या है, ऋकार है। अगला प्रश्न है, एतेषु विधायकम सूत्रम किम, इनमें जो विधायक सूत्र कौन सा है, षष्ठोवटी, शेषे लोप है, अचोन्त्यादि टी या भस्य टेर लोप है। तो इनमें से विधायक सूत्र कौन सा है, तो विधायक सूत्र इनमें से अचोन्त्यादि टी है, जो टी संज्ञा का विधायक होता है। तो यहाँ हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, अचोन्त्यादि टी। एतेषु विधायकम सूत्रम किमस्ति, अचोन्त्यादि टी। तो अगला प्रश्न है, और इसके अलावा आप हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको बता दें कि हमने CTET के लिए भी जो संस्कृत के लिए क्लासेस शुरू की हैं, जिनमें हम Language-1 और Language-2 जो प्रथम भाषा और द्वितीय भाषा को अलग अलग से बताएंगे, और जिसमें कि अगर जो भी बच्चा सीटेट की तैयारी कर रहा है तो उन वीडियोस को ज़रूर देखे।
जिससे कि आपको संस्कृत की तैयारी करने में आसानी हो। और मेनली हमारी अगर हम संस्कृत की तैयारी या हिंदी की तैयारी करते हैं तो दोनों सब्जेक्ट हमारे कहीं ना कहीं तैयार हो जाते हैं। और अगर हम कई बार यही सोचते हैं कि हम अपने सब्जेक्ट को छोड़कर चलते हैं, हम एसएस पर जोर दे रहे हैं या किसी अदर सब्जेक्ट पर हम सोच रहे हैं कि वहाँ पर हम इसकी तैयारी ज़्यादा कर लें, लेकिन अगर हम खुद की सब्जेक्ट को अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लें, अगर हम संस्कृत में तीस में से छब्बीस या अट्ठाईस स्कोर कर पाते हैं तो हम वहाँ पर हम बेटर पोजीशन में होते हैं। क्योंकि कई बार हमारा जो पेपर है वो आठ से दस अंकों के बीच में ही रहता है कि अगर हम संस्कृत की और तैयारी कर लें अच्छे से तो हिंदी हमारा अपने आप हो जाता है और वहाँ हम उसमें अच्छा स्कोर करके ले आएँ। अगर हिंदी और संस्कृत में मिलाकर ही हम पचास से बावन, तिरपन, चौवन, पचपन तक स्कोर कर लें तो फिर हम उसको हमें कोई नहीं रोक सकता। इसलिए जो बच्चे सीटेट की तैयारी कर रहे हैं वो साथ में उन वीडियोस को ज़रूर देखें जो सीटेट की अलग से प्लेलिस्ट बना दी जाएगी उसकी भी, तो वहाँ आप उन वीडियोस को देख सकते हो और अपने लिए ये भी सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको संस्कृत को प्रथम भाषा में करना है या द्वितीय भाषा के अंतर्गत आपको संस्कृत वहाँ पर करनी है। क्योंकि कई बार बच्चे इसी में कन्फ्यूज हो जाते हैं कि हम उसको प्रथम भरें या द्वितीय भरें, वही क्लैरिफाई नहीं कर पाते कि प्रथम हमारे किस लेवल की है और द्वितीय हमारे किस लेवल की है, जिससे हमें हिंदी में प्रथम को रखने में फ़ायदा हुआ या संस्कृत को हमें प्रथम में रखने पर फ़ायदा होगा। तो इसलिए आप उन वीडियोज़ को ज़रूर देखें। एतेषु प्रगृह्यम किम पितरौ भ्रातरौ रोदसी या अश्विना। इनमें से प्रगृह्य क्या है? इसकी प्रगृह्य संज्ञा है पितरौ, भ्रातरौ, रोदसी या अश्विना। तो यहाँ पर प्रगृह्य क्या हुआ? रोदसी। तो सी ऑप्शन जो है वो हमारा सही हो जाएगा, रोदसी। अगला प्रश्न है एतासु भारोपीय भाषा का अस्ति। इनमें से भारोपीय भाषा कौन सी है? भारोपीय परिवार की जो भाषा है वो कौन सी है? तमिलम, संस्कृतम, तेलुगु या मराठी। तो वो कौन सी है? संस्कृत जो है वो भारोपीय भाषा परिवार की भाषा है। तो हमें पढ़ते समझ में आ जाना चाहिए उसी टाइम कि इनमें से कौन सी है? संस्कृत, जो भारोपीय भाषा परिवार की भाषा है। हिंदी भाषा कस्मिन परिवार समाविष्ट है? जो हिंदी भाषा किस भाषा परिवार के अंदर समाविष्ट है? प्राचीन भारतीय भाषा परिवार, मध्य भारतीय भाषा परिवार, आधुनिक भारतीय भाषा परिवार या द्राविड़ी भाषा परिवार। तो हिंदी भाषा किस भाषा परिवार में समाविष्ट है? तो वो है आधुनिक भारतीय भाषा परिवार है। तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, आधुनिक भारतीय भाषा परिवार। अगला प्रश्न है वागर्थाविव संपृक्तौ कौ रामकृष्णौ, पार्वती परमेश्वरौ, रामलक्ष्मणौ या कृष्ण अर्जुनौ। तो अर्जुनौ तो यहाँ पर हमें पढ़ते हैं वागर्थ संपृक्तो वागर्थ प्रतिपत्ते जगता पितृवंदे पार्वती परमेश्वरौ। तो यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? पार्वती परमेश्वर। तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, वागर्थी संपृक्तौ पार्वती परमेश्वरौ। अगला प्रश्न है दिलीपस्य भार्या नाम किम? दिलीप की जो भार्या का नाम क्या था? जानकी, द्रौपदी, सुदक्षिणा या उर्मिला। तो दिलीप की भार्या का नाम क्या था? सुदक्षिणा था। तो यहाँ हमारा सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, दिलीपस्य भार्या नाम किम? सुदक्षिणा। तो सी इसको सही कर लें आप, सुदक्षिणा। अगला प्रश्न है शिशुपाल वधस्य प्रधान रस है क्या? शिशुपाल वध का जो प्रधान रस कौन सा है? श्रृंगार है, वीर है, अद्भुत है या करुण है? तो श्रृंगार, इसका जो शिशुपाल वध का जो प्रधान रस है वो कौन सा है? वीर रस है वो। और हमें इनके बारे में आपको बता था कि किशन आपको बार बार बता चुका हूँ कई बार कि अट्ठारह, बीस और बाईस ही किरातार्जुनीयम में अठारह सर्ग है, शिशुपाल वध में बीस सर्ग है और नैषध में बाईस सर्ग हैं। तो यहाँ पर हमारा प्रधान रस पूछा गया है तो उसमें क्या है? वीर रस है हमारा। अगला प्रश्न है, रैवतक पर्वतस्य वर्णनम कुत्र वर्तते? जो रैवतक पर्वत का वर्णन है वो कहाँ पर है? रघुवंशे, शिशुपाल वधे, नैषधीय चरिते या रावण वधे। तो वो कहाँ पर है रैवतक पर्वत का वर्णन? वो शिशुपाल वध के अंतर है। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही होगा। रैवतक पर्वत का वर्णन कहाँ पर है? शिशुपाल वधे। अगला प्रश्न है, नलोपाख्यान आधारितम काव्यम। नलोपाख्यान जो आधारित काव्य कौन सा है? रघुवंश, नैषध चरित, बद्धचरितम या किरातार्जुनीयम। तो हमें पता है नलोपाख्यान जो केस में है वो हमारा नैषधीय चरित है। तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही होगा। और नैषध चरित में कितने सर्ग हैं? बीस सर्ग हैं, सॉरी बाईस सर्ग हैं। किशन जो मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर कितने हैं? बाईस सर्ग हैं। नलोपाख्यानम काव्यम किम नैषधीय चरितम। तो यहाँ हमारा बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, हंस है कस्य दूत है? हंस जो है वो किसका दूत है? रामस्य, नलस्य, लक्ष्मणस्य या कालिदासस्य। जो हंस किसका दूत है? हंस दूत होता है यहाँ पर नल का। तो बी ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाएगा, नलस्य। हंस है कस्य दूत है? नलस्य। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्धस्य मातुः नाम किम? महामाया, आम्रपाली, यशोधरा या पिंगला। की गौतम बुद्ध की माता का नाम क्या था? महामाया, आम्रपाली, यशोधरा या पिंगला। तो गौतम बुद्ध जी की माता का नाम क्या था? महामाया था। तो हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, महामाया। गौतम बुद्ध की माता का नाम क्या था? महामाया। अगला प्रश्न है, सहज सहर चरिताब्द अद्भुत कादम्बरी कथा बाणस्य वाण्यानारेव स्वच्छंदा भ्रमति क्षितौ इति केन उक्तम। ये किसके द्वारा कहा गया है? राजशेखरेण, बाणेन, त्रिलोचनेन या श्रीकंठेन। तो ये किसके द्वारा कहा गया है? तो किसके द्वारा कहा गया है? सहर चरितारब्दाद्भुत कादम्बरी कथा बाणस्य वाण्या नारेव स्वच्छंदा भ्रमति क्षितौ। तो किसका, किसके द्वारा कहा गया है ये? राजशेखर के द्वारा। तो यहाँ हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, राजशेखरेण। ए ऑप्शन है हमारा सही है, राजशेखरेण। अगला प्रश्न है, अधस्तनेषु धीर ललित नायक है क्या? कि हमें पता है जो नायक है हमारे चार होते हैं, तो इनसे धीर ललित नायक जो है वो कौन है? उदयन, चारुदत्त, दुष्यंत या अग्निमित्र है। तो इनमें से हमारा जो धीर ललित नायक है वो कौन है? उदयन है। तो हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा कि हमें नायक के चारों प्रकार पता होने चाहिए। अगर जिसको भी याद हैं वो कौन कौन से नायक हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें और उनमें आप उनका एक एक लक्षण बताएं कि उनमें से धीर ललित चारों नायक आप बताएंगे कि उनमें से किसका लक्षण क्या है, ठीक है। और उद्यान के बारे में आप बताएंगे कि उद्यान को धीर ललित नायक क्यों है, क्या इसके अंदर किस कथा में इसके बारे में बताया गया है, क्या वर्णन है इनके बारे में, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं। अगला प्रश्न है, अधस्तनेषु युगम पर्यायेषु समीचीनं विचिनोत, हमें इनमें से सही चुनना है। सारंगरव है, सकार है, दुर्मुख है, भीम है, उत्तर रामचरितम, अभिज्ञान शाकुंतलम, वेणी संहारम और मृच्छकटिकम। इनमें से कौन सा पात्र कहाँ पर है उसके बारे में हमें चुनना है। और हमारे ऑप्शन यहाँ दिए गए हैं हमारे, ठीक है। तो आप यहाँ से एक बार देख लीजिए। सबसे पहले अगर जो भी आपको सबसे पहला याद है उसको आप देखते रहिए और ऑप्शन मिलाते रहिए। तो सबसे पहला आपको पता है सारंगरव है, सकार है, दुर्मुख है, भीम है। तो इनमें से कोई भी जो भी आपको पता आप उसके किसी एक को भी मिला सकते हैं यहाँ पर, और उसके बाद अपने ऑप्शन में से उसको चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम सारंगरव को देखें तो वो कहाँ पर है, अभिज्ञान शाकुंतलम। तो ए ऑप्शन किससे सही होगा हमारा, क्यू से। तो यहाँ पर देख लीजिए ए क्यू अगर नहीं, यहाँ पर देखो कई बार कन्फ्यूजन के लिए कई ऑप्शन मिला दिए गए हैं, क्योंकि हमें इनको भी पता है कि एग्जामिनर को कि भाई हम वहाँ पर ट्रिक लगाते हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज। तो हम उसके बाद पहले नहीं सेकंड ऑप्शन पर जाएंगे, सेकंड ऑप्शन में हमारा मिल जाएगा, क्योंकि जहाँ पर बी पी बी पी होगा या बी एस होगा तो वहाँ पर हम उसको देख लेते हैं एक बार। तो सेकंड हमारा क्या होगा, सकार है। सकार है कहाँ पर है, मृच्छकटिकम में। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, ए क्यू और बी एस। तो इसको देख लीजिए आप, ए क्यू और बी एस। देखो यहाँ पर हमारा ये तो कंफ्यूजिंग था, लेकिन बी एस सिर्फ यहाँ पर है, तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। तो उससे आगे देख लीजिए आप एक बार, यहाँ पर इसको मिला दीजिए ए क्यू पी, सॉरी यहाँ पर इसको मिलाइए ए से क्यू और बी से सकार कहाँ पर है, मृच्छकटिकम, ठीक है। इस तरह से बी एस और दुर्मुख कहाँ पर है, तो दुर्मुख कहाँ पर, उत्तर रामचरित है और भीम है वेणी संहारम। तो यहाँ पर हमारा A Q B S C P और डी आर, तो ये ऑप्शन हमारे जो सही हो जाएंगे, ठीक है। तो एक बार इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो अगर आपको देखना है बाद में। अगला प्रश्न है हमारा, अधस्तनेषु युगम प्रयास समीचीनं विचिनोत, हमें इनमें से सही चुनना है। कादम्बरी, रघुवंशम, मुद्रा राक्षसम या मेघदूतम, नाटकम, गद्य काव्यम, गीति काव्यम या महाकाव्य। इनमें से हमें बताना है कि कौन सा क्या है, कि कौन सा नाटक है, कौन सा गद्य काव्य है, कौन सा गीति काव्य है और कौन सा महाकाव्य है। इसके ऑप्शन आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमारे सामने ऑप्शन है स्क्रीन पर इसके। तो अब आप इसको मिलान कर लीजिए एक बार कि जो कादम्बरी है वो क्या है, कादम्बरी का मिलान किससे करेंगे हम, गद्य काव्य से। तो यहाँ पर हमारा ए इससे हो जाए क्यू से, और जो रघुवंश है वो हमारा वो किससे मिलेगा, महाकाव्य है रघुवंश एक। और मुद्रा राक्षस है जो वो क्या है, नाटक है। और मेघदूत क्या है, गीति काव्य है। तो इस तरह से हमारा कादम्बरी गद्य काव्य, रघुवंश महाकाव्य, मुद्रा राक्षस नाटक और मेघदूत गीति काव्य। तो इस तरह से हमारा जो ऑप्शन कौन सा सही होगा, ए ऑप्शन ही हमारा सबसे पहला सही हो जाएगा, ए, ठीक है। अगला प्रश्न है, मृच्छकटिके कस्य नाम परिवर्तनम जाता? मृच्छकटिका में किसका नाम परिवर्तन हो जाता है? मैत्रेयस्य, आर्यकस्य, चारुदत्तस्य या संवाहकस्य? तो किसका होता है? संवाहक का। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, संवाहकस्य। अगला प्रश्न है, सक्रावतार तीर्थस्य निवासी का। सक्रावतार तीर्थ का निवासी कौन है? धीवर है, माधव्य है, सारंगरव है या उदयन है? तो वहाँ पर कौन होता है? धीवर। ठीक है, हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, धीवर है। और ये प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ एक, कि किसका नाम परिवर्तन होता है? संवाहक का। तो यहाँ पर आप इसके बारे में हमें बताएंगे क्या होता है वहाँ पर, उस कथा के बारे में आप थोड़ा बहुत हमें बताएं जिससे कि आपकी भी अच्छे से आपको याद हो सके ये चीज़। और जो प्रश्न आपके लिए छोड़े जाते हैं मैं उनसे बार बार कहता हूँ कि बहुत कम बच्चे हैं जो अपना आंसर लिखते हैं, पता नहीं क्यों, या तो आपको अपने गलत प्रश्न होने का डर होता है, या आपको कोई और डर है, या आपको शर्मिंदगी महसूस होती है। ऐसा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको कहीं ना कहीं देखो, हम अगर अपने आप को ऐसी स्टेज पर मान कर चलें कि हमें कुछ सीखना है, तो हम अगर सही हैं या गलत हैं तो हम वहाँ ज़रूर कुछ ना कुछ सीखेंगे। अगर सही हैं तो हम वहाँ पर हम पक्का कर लेंगे अपने उत्तर को, और अगर हम कहीं ना कहीं गलत भी हैं, हमें सही नहीं पता है, तो कहीं ना कहीं हमारे साथी हैं या हम हैं, वो उसको सही करने का प्रयास करेंगे आपके आंसर को, कि आपकी कोई मिस्टेक है उसके अंदर कमेंट सेक्शन के अंदर। तो जो प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं, जो पूछे गए हैं 3 से 4 क्वेश्चन Video के अंदर, उन सभी का आंसर ज़रूर दें। और हम, मैं बता दें आपको कि सीटेट की जो क्लास हम शुरू कर चुके हैं, और इससे आगे जो क्लासेस अगर हम आप रेगुलर क्लासेस चाहते हो UGC NET के लिए, तो मैं आप ही से एक सुझाव मांग रहा हूँ कि आप अगर इन वीडियोस को अच्छे से अच्छे Share करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को अपने आप से जोड़ें, और जो नए बच्चे जुड़ रहे हैं चैनल को Subscribe करें, तो हमें भी एक अच्छा लगता है कि अच्छा फीडबैक मिलता है। और कमेंट सेक्शन में आप बताएं कि आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं, कैसा आपको मटेरियल चाहिए, तो उससे एक अच्छा लगता है कि बच्चे ज़्यादा जुड़ रहे हैं। लेकिन कई बार अगर हम Video बनाते हैं और Video बहुत कम बच्चे देखें, तो बस अपने आप में ही मन पीछे हट जाता है, हमें लगता है कि चलो ऐसा ज़रूरत नहीं है बच्चों को, शायद खुद भी मन नहीं करता ऐसे उससे। तो अगर आप कंटिन्यूटी में Video चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और जो बच्चे नेट की तैयारी करना चाहते हैं, सीटेट की तैयारी करना चाहते हैं, वो भी एक बार बताएं, जिससे हमें कमेंट में पता लग सके कि कितने बच्चे नेट से संबंधित हैं और कितने सीटेट से संबंधित हैं, कि जिससे दोनों की तैयारी कंटिन्यूटी में बन सके। तो सभी बच्चों को शुभकामनाएं, धन्यवाद।